स्वयं से साक्षात्कार, स्वयं से साक्षात्कार, स्वयं से साक्षात्कार। और उसका व्यवहार, और उसका व्यवहार, इसी को कहते हैं अपरोक्षानुभूति, इसी को कहते हैं अपरोक्षानुभूति, तथा स्वानुभूति सार, तथा स्वानुभूति सार, तथा स्वानुभूति सार।
स्वयं से साक्षात्कार कार्यक्रम में आप सभी का स्वागत है। हम पिछली कड़ी में आलोचना कर रहे थे जीवन के फॉर्मूले। तो आइए सुनते हैं जीवन के फॉर्मूले के ऊपर prajnanpurush srisribabathakur के प्रवचन के कुछ अंश।
एक का कहता है लीस्ट नंबर और नाइन को कहता है ग्रेटेस्ट नंबर अरिथमेटिक में। तो हमारी नवविधा भक्ति, नवरसायन, नवरत्न, नवग्रह, देखो नाइन का मतलब क्या होता है, हर नंबर की फॉर्मूला होता है। इसीलिए नवरसायन केमिस्ट्री वर्ड में नाइन लेटर है और फिजिक्स में है सेवन लेटर। सेवन लेटर क्या है? In, of, from, for, by, with, to. और नौ बनेगा ऑन एंड बियॉन्ड लगा के। तो फिजिक्स एंड केमिस्ट्री दोनों लेकर के हमारी दुनिया बना हुआ है। जैसे मुकम बनाने के लिए क्या चाहिए? लोहा, सीमेंट और बाली, देखो तीन लगते, उसके साथ लकड़ी भी लगाया। तो जीवन का ऐसी हमारी शरीर भी बना हुआ पंचभूत से, उसके साथ मन और प्राण लगा दिया, साथ हो गया। फिर उसके साथ बुद्धि और बोध स्वरूप लगा दिया तो नए हो गया। तो देखो जीवन में कैसे खेल चल रहा है। इसके लिए हमारी कठिन कुछ है भी नहीं, लेकिन हमारी पुराना शास्त्र में, पुराण में ऋषि लोगों मुनि लोगों बहुत सीधा सी चीज बताया था, लेकिन पंडित आदमी अपना स्वार्थ का वास्ते उसको घोटाला बना दिया बहुत कुछ, वो समझ में नहीं आता है हम लोगों को। तो इसीलिए मैंने उसको बहुत सीधा करके सबके सामने रखा।
सदगुरु SriSriBabathakur से हमने सुना जीवन के फॉर्मूले क्या हैं? एक का फॉर्मूला तो हम देख ही चुके हैं, one in one of one, मैं मैं मैं, मैं का मैं, इसको हिंदी में अगर हम ट्रांसलेट कर लें तो वो भी बन गया। तो एक के बाद हम आए दो पे। अब ये दो के फॉर्मूले क्या बाबा ठाकुर के अंदर से उद्गित हुए? एक है मैं, एक है मेरा, मैं और मेरा। अंग्रेजी में कहें तो बीइंग एंड बिकमिंग। बीइंग है सत्ता, बिकमिंग है शक्ति। देखिए ये सब दो का खेल चल रहा है। ये सारी जगत लीला है मैं के वक्ष पे मेरा का खेल, जिसको एक दूसरे ढंग से बाबा ठाकुर के अंदर से एक ऑगस्ट प्रोक्लेमेशन जो निकली है, the world phenomena is the sportful dramatic same side game of self consciousness. Self consciousness ही मेरा के रूप में, सेल्फ कॉन्शियसनेस ही मैं के रूप में, सत्ता के रूप में, शक्ति के रूप में, जैसे भी कह लीजिए, दो के फॉर्मूले निकल रहे हैं। टू, जन्म है, मृत्यु है, रात है, दिन है, सत्य है, मिथ्या है। ये दो के जो फॉर्मूले हैं ये इस हिसाब से चल रहे हैं। निर्गुण सगुण, भाव अभाव, प्रिपरेशन एंड परफेक्शन। ये जो भी कुछ हम कर रहे हैं ये प्रिपरेशन है, और ये प्रिपरेशन जब हमारी कंप्लीट हो जाएगी तो हम परफेक्शन पे पहुंच जाएंगे। भले ही परफेक्शन पे पहुंचने के बाद हमें पता चले कि ये प्रिपरेशन भी कुछ नहीं था, ये परफेक्शन ही था, अपने आप को प्रिपरेशन के रूप में रिवील कर रहा था। कितने मजे की बात है। देखिए ये स्वानुभूति क्या चीज है, हम लोग शायद थोड़ा-थोड़ा इसका अंदाजा लगा पा रहे हैं, सिर्फ अंदाजा लगा रहे हैं, अनुमान कर रहे हैं। ये स्वानुभूति जब अंदर किसी के उद्गत होती है, वो क्या आनंद है उसके अंदर, ये, ये हमारे लिए सिर्फ एक कल्पना है। लेकिन जिन्होंने उस आनंद को डायरेक्टली एक्सपीरियंस किया है, उस आनंद की अनुभूति में जो जीवन जी रहे हैं, उस सत्य की अनुभूति में जीवन जी रहे हैं, इसीलिए हम उन्हीं को फॉलो कर रहे हैं ताकि वो आनंद हमारे अंदर भी पूर्ण रूप से उजागर हो जाए। ये दो का फॉर्मूला रहा जी। फिर इसके बाद हम आते हैं तीन के फॉर्मूले पे। हमारा सारे दिनचर्या अगर हम देखें तो एक हमारी अवस्था है जागृत, एक स्वप्नावस्था, एक सुषुप्ति की अवस्था, गहरी नींद की अवस्था। जागृत, स्वप्न, सुषुप्ति। इसके बाद अविद्या, विद्या, पराविद्या। एक बहुत बड़ा साइंस बाबा ठाकुर के अंदर रिवील हुआ है three in one, one in three का, जब उन्होंने फिलॉसफी, साइंस एंड रिलीजन इन तीनों को कहा one in three, three in one. ये तीनों असल में एक ही हैं।
लेकिन हमारे आउटर वर्ल्ड में हम क्या देखते हैं? फिलोसोफर्स साइंटिस्ट और रिलीजनिस्ट को ले नहीं पाते, साइंटिस्ट फिलोसोफर्स और रिलीजनिस्ट को ले नहीं पाते, रिलीजनिस्ट साइंटिस्ट एंड फिलोसोफर्स को ले नहीं पाते। देखिए विडंबना कितनी बड़ी है। और प्रज्ञान पुरुष जो तीनों को एक करके हमें विज्ञान दे रहे हैं और कह रहे हैं कि अगर सिर्फ पेट कोई पकड़े, कोई सिर्फ सर पकड़े, कोई सिर्फ पांव पकड़े तो आदमी पूरा नहीं होता है। ये सर भी चाहिए, पेट भी चाहिए, पांव भी चाहिए, तब जाके इंसान पूरा होता है। अब ये चीज़ जहन में नहीं आती है। फिलोसॉफी यानी दर्शन विज्ञान को कहते हैं तत्व, सार, द एसेंस, द प्रिंसिपल हमें दर्शन से मिलता है। इस प्रिंसिपल का जो व्यवहार है, यूज है लाइफ में, वो हमें साइंस से मिलता है। और ये सबको धारण करके रखता है धर्म। सनातन धर्म की जो व्याख्या, जो डेफिनेशन बाबा ठाकुर ने दी है, वो ये कहा है जो सब कुछ को धारण करके रखता है। फिलॉसफी का छोटे से छोटा प्रकाश, साइंस का छोटे से छोटा प्रकाश और बड़े से बड़ा प्रकाश, बहुत बड़ा ब्रह्मज्ञानी उसको भी धर्म धारण किए हुए है, और एकदम निकृष्ट इंसान जो हर रोज गलतियां कर रहा है, बहुत सोशली अनएक्सेप्टेबल काम कर रहा है, उसको भी धर्म धारण किए हुए है, नहीं तो वो जी कैसे रहा है। अब देखिए ऐसे सत्य की तरफ हमारा ध्यान आकर्षित कर देते हैं। अब फॉर्मूला ऑफ थ्री में और देखें, ऑब्जेक्टिव वर्ल्ड है, जिस ऑब्जेक्टिव वर्ल्ड को जो भोग रहा है, जो इस्तेमाल कर रहा है, वो सब्जेक्ट है, और सुपर सब्जेक्ट है उसी के केंद्र में जो ईश्वरीय अवस्था है। तो ऑब्जेक्टिव, सब्जेक्टिव, सुपर सब्जेक्टिव, जितने भी फॉर्मूले बाबा ठाकुर के अंदर से उद्गत हो रहे हैं, ये सारे फॉर्मूले जीवन से डायरेक्टली रिलेटेड हैं और हमें अपने ही अंदर ट्रैवल करने के लिए कुछ न कुछ ऐसा ज्ञान दे रहे हैं जिससे हमें आसान हो रहा है ट्रैवल करना within. So everything is related to a far deeper, a thing of greater depth, something of greater depth which helps us in traveling within to ultimately discover our own self. इसके बाद हम आते हैं चार के फॉर्मूले पे। चार का फॉर्मूले में ग्रॉस आउटर वर्ल्ड, ग्रॉस के बाद सटल द इनर वर्ल्ड, मेरा स्वभाव, उसके बाद again we come back to केंद्रीय अवस्था, ईश्वरीय अवस्था, उसके बाद हमारी तुरीय अवस्था। ग्रॉस, सटल, सटलर, सटल मोस्ट, अज्ञान, ज्ञान, ज्ञानाभास, विज्ञान, प्रज्ञान, ये सब चार के फॉर्मूले के अंडर ये सारी चीजें आती हैं। फॉर्म बाहर है, नेम सूक्ष्म है, ध्वनि है, आइडिया भाव है, और भी फाइनर है। फॉर्म, नेम, आइडिया, कॉन्शियसनेस यानी चैतन्य सबसे ज्यादा सूक्ष्म है, सूक्ष्मतम है। तो फॉर्म, नेम, आइडिया, कॉन्शियसनेस, Gross, subtle, subtler, subtle most, जीव, जगत, ईश्वर, ब्रह्मन, आत्मन, आई रियलिटी, मन, बुद्धि, अहंकार, चित्त, ये चार हमारे अंतःकरण हैं, इनकी बात आ रही है। Gross, subtle, causal, supra causal. अब एक और चार के फॉर्मूले के अंडर एक बहुत सूक्ष्म चीज बाबा ठाकुर के अंदर से व्यक्त हुई है, जहां वो कहते हैं एक्शन इन एक्शन। साधारण जीव हम लोग हमेशा अंदर से भी एक्शन ओरिएंटेड हैं, इन द सेंस हमारे अंदर हलचल हो रही है, बाहर तो एक्शन हो ही रहा है, यानी बदलाव के माध्यम से क्रिया में क्रिया, एक्शन इन एक्शन हो रहा है। जो सिद्ध पुरुष है वो एक्शन इन साइलेंस करता है। ईश्वर जो है साइलेंस इन एक्शन है, एकदम परफेक्ट साइलेंस उनके अंदर है, लेकिन बाहर चूंकि जुड़े हुए हैं जगत के साथ, एक्शन बाहर हो रहा है, खुद साइलेंस पर्सोनिफाइड हैं। और ट्रांसेंडेंटल अवस्था, तुर्यावस्था, तुर्यातीत अवस्था है, साइलेंस इन साइलेंस। सो ये हो गया action in action, action in silence, silence in action, silence in silence. देखिए चार का फॉर्मूला, ये जो बाबा ठाकुर के अंदर के फॉर्मूले हैं ये हमको कहां से कहां पहुंचा देते हैं। देखिए इसके बाद आते हैं हम पांच के फॉर्मूले पे। पंचकोश, पंचभूत, हमारा जो शरीर तैयार है, ये सारी पृथ्वी तैयार हुई है पंचभूत से। अर्थ, क्षिति, अप, तेज, मरुत, बोम, यानी अर्थ धरती, अप यानी पानी, तेज, तेज यानी अग्नि, आंख जो है वो तेज का एक रूप है। अर्थ, पानी, अग्नि, वायु, मरुत और बोम, बोम यानी स्काई, द ईथर, ये पांचों के सम्मिश्रण से हमारा देह तैयार हुआ, ये एंटायर आउटर ग्रॉस वर्ल्ड तैयार हुआ। उन्हीं के पंचतन मात्र के माध्यम से हमारा सटल बॉडी जो अंदर है, जो दिखता नहीं है, ये हमारी ग्रॉस बॉडी है, अंदर एक सटल बॉडी है और उसके अंदर एक कारण देह है, कॉजल बॉडी है। तो ये जो सटल बॉडी है ये भी इन्हीं पंचभूतों के एक पर्टिकुलर परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन से बनी है। बाबा ठाकुर ने वो भी कंप्लीट उजागर की है। ये जो पंचभूत का इस्तेमाल है उसके बारे में पंच तत्व हैं, पंच ज्ञानेंद्रिय हैं, पंच कर्मेंद्रिय हैं, जिसके बारे में हम बात कर चुके हैं, आंख, नाक, कान इत्यादि, और हमारे ये हाथ, पांव इत्यादि, इन चीज़ों का जिक्र हम कर चुके हैं। Animal nature, human nature, celestial nature, या animal life, human life, celestial life, यानी देवताओं की लाइफ, और उसके बाद आती है परफेक्ट डिवाइन लाइफ। ये फॉर्मूला फोर में आ जाता है।
अब हम छः पे अगर जाएं तो छः के ऊपर बाबा ठाकुर का एक बड़ा यूनिक एब्सोल्युटली ओरिजिनल रेवोल्यूशन है, which is laws, life, light, liberty, love, Lord. ये सिक्स फोल्ड एल का फॉर्मूला है कि किस हिसाब से जो बाहरी जगत है वो केवल लॉज से गवर्न्ड है, और ये जो लॉज हैं ये लाइफ के लिए हैं। लाइफ है अपने लाइट के लिए, इनर लाइट, अपने अंदर का इनर नॉलेज को रिवील करने के लिए लाइफ है। और लाइट जब रिवील होती है, इससे इंसान को लिबर्टी आती है, फ्रीडम मिलता है, पूर्ण रूप से मुक्त हो जाता है, मुक्त होने का विज्ञान आता है उसके पास। और मुक्ति के बाद पार एक्सेलेंस ऑफ मुक्ति से वो लव पे पहुंचता है, प्रेम, जो एकदम वन टू वन का प्रेम है, जिसके अंदर दो नहीं है, और उसके बाद प्रेम स्वरूप है लॉर्ड। सो ये सिक्स फोल्ड एल का फॉर्मूला बाबा ठाकुर के अंदर ये नंबर सिक्स इस हिसाब से रिवील हुआ। Birth, existence, growth, maturity, decay and end, ये जो छह स्टेज से लाइफ गुजरती है, जो हम आलोचना कर चुके हैं, ये भी सिक्स का फॉर्मूला है। सेवन के फॉर्मूले में सात चक्र हैं। हम सब योग के जो चक्र के माध्यम से जो लोग योग करते हैं, ये जिसको कुंडलिनी योग कहा जाता है, ये चक्रों के माध्यम से जो योग होता है, मूलाधार बिल्कुल नीचे का चक्र और सहस्रार बिल्कुल ऊपर का चक्र। फिर ये मूलाधार से स्वाधिष्ठान, स्वाधिष्ठान से मणिपुर, मणिपुर से अनाहत, अनाहत से विशुद्धाक्ष, विशुद्धाक्ष से आज्ञा, आज्ञा से सहस्रार। ये सप्त चक्र का खेल है जो कुंडलिनी योग विद्या है। उसी हिसाब से ज्ञानियों के लिए उसी हिसाब से सप्तभूमि है, भू, भुव, स्व, जन, मह, तप, सत्य। कह रहे हैं फिजिक्स जो है ये सात अक्षर हैं इसमें। पी एच वाई से अगर आगे हम बढ़ें, P H Y S I C S, सात अक्षर हैं। ये सात अक्षर को बाबा ठाकुर देखिए जो एक का विज्ञान उनके अंदर रिवील हुआ है उसके साथ कैसे जोड़ रहे हैं। In, of, from, for, by, with, to, to पे आके सात खत्म हो गया। अब इसके साथ जब आप दो और जोड़ देते हैं, टू के बाद है ऑन एंड बियॉन्ड, ये नवरसायन केमिस्ट्री पे आ गए नौ अक्षर। देखिए किस हिसाब से ये science of physics and chemistry इनके अंदर रिवील हो रहा है। ये कह रहे हैं सारी सृष्टि तैयार हो रही है इन दोनों के कॉम्बिनेशन से। नंबर आठ को मैथमेटिक्स बोल रहे हैं। तो ये बीच में जो seven eight nine ten ten में आके कंप्लीट हो रहा है। अगर दुर्गा पूजा के महत्व पे चले जाएं तो सप्तमी, अष्टमी, नवमी, दशमी, दशमी में विसर्जन, ये जो पानी है ये बोध सागर का ग्रॉस प्रतीक है। तो बोध सागर में मिलके एक हो जाना, तो ये सप्तमी, अष्टमी, नवमी, दशमी का एक स्पेशल सिग्निफिकेंस आ गया, ठीक है। और यहाँ से आगे बढ़ते बढ़ते हम चले गए सोलह कला पूर्ण पे, जो हमारे शास्त्रों के अनुसार कृष्ण पक्ष, शुक्ल पक्ष आते हैं, तो जिसमें प्रतिपद से यानी सोलह कला पूर्ण है प्रज्ञान पुरुष, सोलह कला पूर्ण है परमेश्वर। ये सोलह कला को कैसे डिवाइड कर रहे हैं? प्रतिपद से शुरू है, द्वितीया, तृतीया, चतुर्थी, पंचमी, षष्ठी, ठीक है। यहाँ आके छह पे आके एक विराम लगा, सेंट्रल पार्ट आ गया सेवन, एट, नाइन, टेन, और टेन के बाद एकादशी, द्वादशी, त्रयोदशी, चतुर्दशी, फिर उसके बाद हमारी पूर्णिमा आ गई, और इन पंद्रह को मिला के सिक्सटीन्थ इज़ दी सोलह कला पूर्ण, षोडशी माता, सोलह कला पूर्ण ईश्वर।
दुर्गा दुर्गति नाशिनी, दुर्गा दुर्गति नाशिनी, माता अभयदायिनी, शक्ति स्वरूपिणी, दुर्गा दुर्गति नाशिनी, माता अभयदायिनी, शक्ति स्वरूपिणी, वरदा सुखदा ज्ञानदा मोक्षदा, श्रद्धा भक्ति प्रेमदायिनी माता, दुर्गा दुर्गति नाशिनी, दुर्गा दुर्गति नाशिनी। जगत जननी सर्वतत्व स्वरूपिणी, जगत जननी सर्वतत्व स्वरूपिणी, सगुणा निर्गुणा ब्रह्ममयी माता, सगुणा निर्गुणा ब्रह्ममयी माता, त्रिगुणधारिणी सृष्टि स्थिति संहारिणी, अहंकार नाशिनी माता, दुर्गा दुर्गति नाशिनी माता अभयदायिनी शक्ति स्वरूपिणी, दुर्गा दुर्गति नाशिनी। दुर्गा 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 दुर्गति नाशिनी।
शरणागत दीनार्थ परित्राण परायण में शरणागत दीनार्थ परित्राण परायण में शरणागत दीनार्थ परित्राण परायण में सर्वस्यार्ति हारे देवी नारायणी नमोस्तुते सर्वस्यार्ति हारे देवी नारायणी नमोस्तुते।